Maa Ki Baatein, स्वामी अरूपानन्द से वार्तालाप, चौदह जुलाई 1913, जयराम बाटी। दोपहर में मैं और मुकुंद माँ के कमरे के बरामदे में खाने के लिए बैठे थे। माँ बड़े मामा के बरामदे के पूर्व की ओर बैठी थी। ऐसे समय में नलिनी गीले कपड़े में आकर कहने लगी कि कौवे ने उसके कपड़े में पेशाब कर दी है, इसलिए वह फिर से नहाकर आई है। माँ, मैं बूढ़ी हो चली, पर मैंने कभी नहीं सुना कि कौवा पेशाब करता है। बहुत पाप महापाप न करने से क्या मन अशुद्ध होता है? कृष्ण बोस की बहन को भी ऐसी शुचिता की सनक थी। गंगा में डुबकी लगाती और लोगों से पूछती, क्या मेरी चोटी डूबी? शुचिता की ऐसी सनक हो जाती है कि मन किसी प्रकार भी शुद्ध नहीं होता है। मन की अशुद्धता शीघ्र से नहीं जाती है और शुचिता की सनक जितनी बढ़ाओगे उतनी ही बढ़ेगी। सब जितना बढ़ाओगे उतना ही बढ़ता जाएगा। मैं मैंने महापुरुष महाराज को कुत्तों को दुलारने के बाद ठाकुर पूजा करने के लिए जाते देखा है। उस समय किसी ने हाथ में जल दे दिया तो उसी से आचमन जैसा करके हाथ धो लिया। उस समय सब काम के लिए गंगा जल का ही उपयोग होता था। माँ, उनकी बात अलग है, उनका मन कितना पवित्र है। साधु का मन है तो गंगा तट पर जो निवास करते हैं वे सब देवता हैं। देवता न होने से क्या गंगा तट पर वास हो सकता है? फिर गंगा स्नान से रोज का पाप रोज नष्ट हो जाता है। नलिनी, गोलाब दीदी एक दिन उद्बोधन ऑफिस का पैखाना साफ करके केवल कपड़ा बदलकर ठाकुर का फल काटने बैठ गई। मैंने कहा, यह क्या गोलाब दीदी, गंगा में नहाकर आओ ना। गुलाब दीदी ने कहा, तेरी इच्छा हो तो तू जा। माँ, गुलाब का मन कितना शुद्ध और कितना ऊंचा है, इसीलिए उसमें शुचि अशुचि का इतना विचार नहीं है। वह शुचिता अशुचिता की परवाह नहीं करती। उसका यह अंतिम जन्म है। तुम लोगों को ऐसा मन होने के लिए दूसरा जन्म लेना होगा। गंगा तट के दोनों ओर आठ मील दूर तक पवित्र वायु बहती है। यह वायु रूपी नारायण है। बड़ी तपस्या करने से यह मन शुद्ध होता है। बिना साधना के शुद्ध स्वरूप भगवान कभी मिलते नहीं। भगवान की प्राप्ति से भला क्या होता है? क्या दो सींग निकल आते हैं? नहीं, उससे मन शुद्ध होता है। शुद्ध मन से ज्ञान चैतन्य की प्राप्ति होती है।
मैं, जो भगवान के ऊपर निर्भर करके पड़े रहते हैं, उनका बिना साधना किए कैसे होता है? maa, भगवान के ऊपर निर्भर करके जो पड़ा रहता है वही उसकी साधना है। आहा, नरेन ने कहा था, भले लाखों जन्म लेने पड़े पर उसमें काहे का भय। इसीलिए तो ज्ञानी को जन्म ग्रहण करने में कोई भय नहीं होता, उनमें तो कोई पाप नहीं होता। सारा भय तो अज्ञानी को होता है, वह ही बद्ध होकर पाप में लिप्त होता है। लाखों जन्म भोग कर कष्ट पाकर अंत में उसका मन भगवान में जाता है। मैं, बहुत भुगतने के बाद शिक्षा मिलती है, तब जाकर ज्ञान की प्राप्ति होती है। maa, हाँ, ढाक ढोल आदि के रूप में सब बजने के बाद जब वह दुनिया के हाथ में पड़ता है तभी तुहू तुहू की आवाज़ करता है। श्री रामलाल दादा की पुत्री के विधवा होने का समाचार सुनकर श्री maa ने कहा, ठाकुर ने कहा था कि वे सब देववंश की पुत्रियां हैं, वे लोग कभी संसारी नहीं होंगी, इसलिए वे विधवा हैं। रामलाल के कष्ट का क्या कहूँ, लड़के की मृत्यु हो गई। आज कहने से वह बारह तेरह वर्ष का होता। उनके लड़के दादाजी दादाजी कहकर नाचते हैं। यह उनका अंतिम जन्म है, इसीलिए यहाँ आकर जन्म लिया है। 18 सितंबर 1913, जयराम बाटी। maa ने किसी भक्त को पत्र लिखवाया, शरीर धारण करने में कोई सुख नहीं है, संसार दुखमय ही है, केवल भगवान के नाम कीर्तन में ही सुख है। जिन पर ठाकुर की कृपा हुई है केवल वे ही उन्हें भगवान के रूप में जान पाए हैं और केवल यही उनका सुख है। एक संन्यासी जयराम वाटी में श्री maa का दर्शन करके ऋषिकेश गए थे। कुछ दिन बाद ही उन्होंने maa को लिखा, maa तुमने कहा था कि समय आने पर ठाकुर का दर्शन प्राप्त होगा, पर अभी तक कुछ हुआ नहीं। maa ने पत्र सुनकर कहा, लिख दो उसे कि तुम ऋषिकेश गए हो, जानकर ठाकुर तुम्हारे लिए वहां पहुंचे नहीं रहेंगे। जब साधु हुआ है तो भगवान को नहीं पुकारेगा तो क्या करेगा। जब उनकी इच्छा होगी वे दर्शन देंगे।